हेलो फेंड स्वागत अमेरेटीब चैनल पर तो आज फिर आगे निव वीडियो के साथ तो बहुत सारा कमेंट आता है कि सर्गेंडर का हीटिंग जो प्राबलम है उसको कैसे सॉल्व करें कैसे ठीक करें ग्रेंडर बहुत हीट होता है बहुत गर्म होता है तो इसी को आज हम तो अच्छे से इसको देखेंगे कि कैसे यह बिल्कुल एजली क्लीन कर सकते हैं आप खुद से वीडियो पूरा आप देखिएगा ताकि आप पूरा तरह से इसको खोल करके अच्छे से फिटिंग कर सकें तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करदेंगे चैनल नहीं सबस्क्राइब कर दें तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों यहां पे जो यह ग्रेसिंग के साथ जो डेस्टिंग है तो इसको तो पहले क्लिन कर लेना है उसके बाद में पॉइंट तो इसके अंदर है तो अभी हम लोग दिखाएंगे इसके अंदर क्या करना है तो यह हमारा देख सकते हैं इसको आपको क्लीन कर लेना है बरस से बिलकुल तो सबसे पहले यहां पर हम लोग इसका कारबन को निकाल लेंगे तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर कारबन है इस तरह से यह बना होगा स्प्रिंग का यहां पर दिखाए दे रहा हो आपको इसको हम लोग निकाल लेते हैं कि इसके बाद यह जो है इसको खीच करके निकालना है ऐसे यहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से यह एकदम हमारा निकल गया है बाहर इसे निकाल लेना है तो इसमें हम लोग को ये बैरिंग को देखना है ये बैरिंग अगर जाम चल रहा है तो इसको हम लोग को चेंज करना पड़ेगा लेकिन यहां पर एकदम ये कोई भी दिक्कत नहीं है एकदम सही चल रहा है तो इसको हम लोग रहने देंगे बाकि इसको हम लोग रख देंगे साइड में और जो असल जो हीटिंग का जो मेन प्रॉबलम होता है वो इसके अंदर से होता है यह जो एरिया आप देख रहे हैं इसके अंदर यहाँ पे जो यह एरिया है आपने गौर के ओगा कि यहीं पे आपका सबसे ज़्यादा हीटिंग होता है यहाँ पे पकड़ने के बाद तो यह एरिया हीट होने के कारण है जो यह पे यहाँ पे जो आपका है इसके अंदर जो डस्ट बैठा होता है वो निकलता नहीं है वो निकालना पॉसिबल जल होता नहीं है बहुत कम कोई निकाल पाते हैं तो इसी के कारण ये hitting problem इसी से होता है तो हम लोग इसी को साफ करेंगे ये इतना निकालने के बाद आप देख लिए प्रोसेस कैसे कैसे खोलना है तो चलिए हम लोग इसको भी निकाल के देखते हैं आधे हैं कि तो आप यहां पे जब धियां से देखें ऑगे तो यहां पर चार गोभी आएर आपको मिलेंगगा मातर चार वायर उस वायर को अच्छी तरह निकाले पहले देख ले अच्छे से कौन कहां पर लगा हुआ है गौर कर ले या मार्क कर ले किसी चीज़ से उसके बाद ये चारो वायर को खोल दें आप अच्छी तरह से और दो वायर तो कार्बन का होता है वो तो पता है और ये चार वायर जो है ये ये मतलब अंदर का ये होता है म तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं हमारा मेन खेला आप देख सकते हैं कितना ज्यादा डश्ट है तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इसी से होता है जब कि कोई इसको साफ नहीं करता है बहुत कम ही लोग इसको कर पाते हैं तो यहां पर हम निकाल के आपको दिखा रहेंगे जो डश्ट आप देख रहें कितना ज्यादा यहां पर यह जो डश्ट निकल रहे हैं तो दोस्तों यहां पर आपने देखा है हमारा कितना ज्यादा डश्ट निकला है इस से सबसे ज्यादा हीटिंग यहीं इसी से होता है तो इसको हम लोग रख लेते हैं साइड में कि यह जो आप देख रहे हैं इसको भी अच्छा से आप किलीन कर लिजे पहले तो यहां पर हमारा हो गया है किलीन तो चलिए अब हम लोग इसको कर लेते हैं फड़ा फट फिट झाल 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 तो दोस्तों यहाँ पर हमारे ग्रेंडर ओन हो गया यहाँ देख सकते हैं पूरा फिटिंग कर दिया इसे हमने लैंड पर लगा दिया तो जलिए तो देख सकते हैं तो यहाँ पर हमारे ग्रेंडर बिल्क तरह से ओन हो गया है और यहाँ पर जो डश्ट के हम बात करें तो कितना ज्यादा डश्ट निकला है इसी के कारण हमारे ग्रेंडर हीट होता है पूरा तो वीडियो जरा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर द कर दो